Hello, good morning students. Now we will continue the chapter the Nationalism in India. Nationalism in India, as you know that we are study about a non-cooperation movement in Gudem Hill of Andhra Pradesh, and we have also study about a folk hero Alluri Sitaram Raju. Now we have starting Swaraj in the plantation. As you know that Britishers लोग क्या करते थे, बहुत सारे जो मजदूर होते थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने ए, बहुत सारे वर्कर्स को एक एक्ट था जिसको हम लोग नाम देंगे अंडर इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट 1859। उसके तहत क्या किया उन्होंने, बहुत सारे प्लांटेशन में काम करने वाले वर्कर के साथ एक एग्रीमेंट किया और उनको लंबे समय तक यानी कि अपने पास बेगार के रूप में काम कराने के लिए, यानी कि वो लोग अपना घर छोड़ अपना घर जाना चाहते हैं तो वो लोग यहाँ से नहीं जा सकते थे क्योंकि इस एक्ट के द्वारा उनको वहां पर परमानेंट इस्टेब्लिश कर दिया गया। लेकिन जब महात्मा गांधी जी के बारे में लोगों को सुना तो ये प्लांटेशन वर्कर थे जो उनको लगने लगा कि महात्मा गांधी जी उनके लिए एक मसीहा है और वो उन्हें आजादी दिलाने के लिए आए। Okay student, now we will study about this topic in detail. Under the Inland Immigration Act of 1859, plantation worker were not permit to leave. यहां से हमने स्टार्ट किया इसमें इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट कब पास हुआ, 1859 में। Plantation worker were not permit to leave the tea garden, यानी कि ये टी गार्डन में काम करते थे, यानी कि ये उनको छोड़कर नहीं जा सकते थे विदाउट परमिशन, बिना अनुमति के। And in fact they were rarely given such permission, और वास्तव में उनको कोई परमिशन भी नहीं दी जाती थी। यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट को, ब्रिटिश गवर्नमेंट क्यों उनको परमिशन देगी, क्योंकि वो लंबे समय से बेगार पर काम कर रहे थे, उन्हें किसी प्रकार का कोई पे नहीं किया जाता था, इस कारण से उन्हें परमिशन नहीं थी अपने घर जाने की और ना ही उनको इस तरह की परमिशन दी जाती थी। When they heard of non-cooperation movement, thousand of worker defied the authority, left the plantation and headed home. कहते कि जब उन्होंने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के बारे में सुना, इन प्लांटेशन में काम करने वाले वर्कर ने, तो उन्होंने क्या किया, जो अथॉरिटी थी उसको यानी कि उन्होंने मतलब बात माननी बंद कर दी उनकी, left the plantation and headed home, और काम करना बंद कर दिया उन्होंने और वो अपने घरों की तरफ आगे बढ़ने लगे। They believe that Gandhi Raj was coming and everyone would be given land to their own village. उनको लगने लगा कि अब गांधी युग आ चुका है, गांधी राज आ चुका है और प्रत्येक व्यक्ति को उसके गांव में भूमि दी जाएगी, तो वो गांव जाकर अपनी भूमि कर सकते हैं। यानी कि कहीं ना कहीं जो प्लांटेशन वर्कर के रूप में काम करने वाले वर्कर थे उनके मन में, बेचारों के मन में भावना आने लगी कि गांधी जी उनके लिए एक मसीहा बनकर आए हैं और नॉन कोऑपरेशन का मीनिंग उन्होंने किससे लगाया, आजादी से, कि वो मुक्त हो गए हैं जो उनको परमानेंटली वहां पर रखा जा रहा है टी गार्डन के अंदर, तो वो अपने घरों की तरफ चलने लगे। लेकिन देखिए क्या हुआ उनके साथ। अब They, however, never reached their destination. Stand of the way railway station steamer strike, they were caught by the police and virtually beaten up. कहते कि वो लोग अपने घर भी नहीं पहुंचे थे, रास्ते में ही रेलवे स्टेशन वगैरह पर उनको, ए, मतलब पुलिस कर्मियों के द्वारा पकड़ लिया गया एंड वर्चुअली बीटन अप, और बुरी तरह से उनकी पिटाई की गई। The various of these movements were not defined by the Congress programme. कहते कि अगर हम लोग इस विजन की बात करें, the vision of this movement, ये जो विजन था इस मूवमेंट का, एक्चुअल में उसकी मतलब डिस्क्रिप्शन भी हमें नहीं मिलता है देखने को।
कहीं पर भी। ये जो डिस्क्रिप्शन दिया गया है यहाँ पर, जो मूवमेंट था, यानी कि जो कांग्रेस है, कांग्रेस ने ऐसा कोई प्लान नहीं बनाया था कि हम लोग इस तरीके से प्लांटेशन वर्कर के लिए, ये तो प्लांटेशन वर्कर का खुद की सोच थी। और आप लोग देख सकते हैं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट कितनी निर्दय हो चुकी थी वर्कर के प्रति, उनको पीटा गया, उनको दोबारा से वापस लाया गया। The interpreted the term Swaraj in their own way, imagining the time when suffering of all troubles would be over. कहते कि इन लोगों ने स्वराज का मीनिंग अपने तरीके से लिया और सभी ने कहा कि जो मुसीबतें आई हमारे ऊपर एक दिन समाप्त हो जाएंगी। At when the tribal chanted Gandhi ji name and raise slogan demanding स्वतंत्र स्वतंत्रता भारत, यानी कि ज्यादातर ये जो ट्राइबल पीपल थे वो आवाज लगाते थे गांधी जी के नाम से और स्लोगन लगाते थे। वो क्या स्लोगन था? स्वतंत्र भारत। They were also emotionally relating to all India agitations when the acted of the name of Mahatma Gandhi ji और linking this movement that Congress, they were identify with a movement which went beyond the limit on their immediate locality. कहते कि जब भी गांधी जी का नाम आता था, इस मूवमेंट का नाम आता था, तो उन लोगों के मन में एक उम्मीद जग जाती थी कि जल्दी ही इंडिया को स्वतंत्रता मिलने वाली है और वो लोग इंडिपेंडेंट होने वाले हैं। लेकिन अब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट आपने देखा इतना एक लंबे समय तक चलने वाला मूवमेंट था ये, लेकिन 1992 में एक इंसिडेंट होता है चौरी चौरा 1992। चोर, यहाँ पर अगर हम बात करें चौरी चौरा क्या है, गोरखपुर के पास एक गांव था। A peaceful demonstration in bazaar turn into violent clash police. Hearing of this incident Mahatma Gandhi ji called a halt of the non cooperation movement. Question आता है कि why did Gandhi ji halt और why did Gandhi ji interrupt non cooperation movement. Non cooperation movement को गांधी जी ने क्यों बंद किया? चोरा चोरी में एक इंसिडेंट हुआ। गांधी जी आप लोग जानते हैं इस मूवमेंट को सत्य अहिंसा के नाम पर आगे बढ़ाना चाहते थे, लेकिन गोरखपुर में गांव था, गांव का नाम था चौरी चौरा, वहां पर एक हिंसात्मक घटना हुई। ऐसा कहते हैं कि 22 पुलिस सोल्जर्स बर्न्ट अलाइव, 22 पुलिस कर्मियों को जिंदा जला दिया गया। When Gandhi ji hear this news, Mahatma Gandhi ji called a halt to the non cooperation movement. कहते हैं कि गांधी जी को जब ये खबर पता लगी तो गांधी जी ने इस मूवमेंट को बंद कर दिया। तो ये था reason why did Gandhi ji halt non cooperation movement. That is most important question, that is NCERT question, you have to be study about non cooperation movement.